EPISODE 11 के शुरुआत में हमें तीन दिन पहले का सीन दिखाया जाता है, जहां पर तेओ सेना से कहता है, तुम नोवान को कभी भी माइंड गेम्स में हरा नहीं पाओगी, क्योंकि वो मेंटली बहुत स्ट्रांग है। तुमने बहुत ज्यादा गड़बड़ की, इसलिए तुम जल्दी अरेस्ट हो गई। सेना कहती है, तुम देखते जाओ, नोवान को तो कुछ पता ही नहीं है। वो इतना स्मार्ट इसीलिए बिहेव कर रही है क्योंकि उसे अपने बेटे की सच्चाई पता ही नहीं है। उसे ऐसा लग रहा है कि उसके बेटे का सीक्रेट प्रेगनेंसी के बारे में है, बल्कि ऐसा है ही नहीं। तेओ कहता है, मैंने तुमसे कहा था कि हमें उसके बेटे का सीक्रेट एक्सपोज कर देना चाहिए, लेकिन तुम मुझे कुछ करने ही नहीं देती हो। अगर उसके बेटे का सीक्रेट बाहर आ गया तो फिर वो खुद ही कमजोर पड़ जाएगी। सेना कहती है, तुम बहुत सेल्फिश हो, तुम भूल गए क्या हमने ये डिसाइड किया था नोवन का एंड ऐसा होना चाहिए जो देखकर हम सबको मजा आ जाए। हम जितना देरी करेंगे उसे उतना ही तकलीफ होगा, हमें उसे धीरे धीरे करके टॉर्चर करना होगा। उसी टाइम पर तेओ के पास दोयुन का मैसेज आता है। मैसेज में लिखा था कि उसने अपनी मॉम को सब कुछ बता दिया है और उन्होंने मुझसे ये कहा कि वो किसी भी हालत में मुझे प्रोटेक्ट करेगी। ये देखकर सेना को बहुत गुस्सा आता है। वो तेओ से कहती है, तुम तो एक बच्चे को कंट्रोल भी नहीं कर सकते, तुम्हें तो पता भी नहीं है कि आखिर गेम खेला कैसे जाता है। तुम वेट करो, तब तक मैं एक दूसरा प्लान सेट करती हूँ। तेओ कहता है, तुम बस मुझे वेट करने के लिए कहती हो, तुम मुझे कुछ करने देती ही नहीं। तो सेना कहती है, तुम पास्ट के बारे में भूल गए क्या? अगर तुम्हारी वजह से मुझे थोड़ी भी परेशानी हुई तो फिर मैं तुम्हें ऐसे गायब करूंगी, तुम कभी किसी को मिलोगे नहीं। फिर अगले ही दिन वो योसब को फार्मस पर बुलाती है। वो जैसे ही वहाँ पर पहुंचता है, इतने में तेओ उसको बेहोश कर देता है। योसब को देखकर वो हैरान हो जाता है। वो सेना से पूछता है, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं ये तुम्हारे साथ मिला हुआ था? सेना कहती है, बताने का कोई मतलब नहीं था क्योंकि वैसे भी ये मरने वाला है। तेओ पूछता है, क्या तुम इसे मारने वाली हो? सेना कहती है, मैंने एक नया प्लान बनाया है। नोआन ने इसे अपने घर से फायर किया था, इसलिए हम लोग सबके सामने ये कहानी रखेंगे कि योसब ने नोआन पर अटैक किया और खुद को बचाने के चक्कर में नोआन ने इसे एक्सीडेंटली मार दिया, यानी कि वो नोआन को मर्डर केस के चक्कर में फंसाने वाली थी। तेओ कहता है, तुम समझ नहीं रही हो, नोआन मेंटली बहुत स्ट्रांग है, अगर तुमने उसे फंसा भी दिया तभी वो ये सब कुछ झेल लेगी। अगर हमें उसे सच में टॉर्चर करना है तो फिर हमें उसकी फैमिली को तोड़ना होगा। लेकिन सेना उसकी कोई बात नहीं सुनती और योसब को एक नाइफ लेकर स्टैब कर देती है। उसके पास दो नाइफ था, एक नाइफ वो वहीं पर छोड़ देती है और दूसरा अपने साथ ले जाती है। प्लान के अकॉर्डिंग वो नोवान को फंसाना चाहती थी, लेकिन तेओ के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। वो सेना के फोन से होंग को मैसेज करके बुलाता है। थोड़ी ही देर में नोवान भी वहाँ पर पहुंच जाती है, जिसके बाद वो दोनों ही अरेस्ट हो जाते हैं। यहाँ से सीन आ जाता है प्रेजेंट में, जहाँ पर सेना काफी गुस्से में थी क्योंकि तेओ ने उसकी बात नहीं मानी और उल्टा अपना खुद का प्लान बनाकर होंग को फंसा दिया क्योंकि वो नोवान को फंसाना चाहती थी। अब वो गुस्से में तेओ के अपार्टमेंट पहुंच जाती है और मर्डर का सारा सामान उसके अपार्टमेंट में छुपा देती है ताकि पुलिस को ऐसा लगे कि योसब को तेओ नहीं मारा है। थोड़ी ही देर में वो पुलिस वालों को एक दूसरे नंबर से कॉल करके बुला लेती है। पुलिस वाले जैसे ही वहाँ पर पहुंचते हैं तो उन्हें वहाँ पर नोआन और उसके पूरे फैमिली की बहुत सारी फोटोज मिलती है और साथ ही में उन्हें वो मर्डर वेपन भी मिल जाता है। नोआन ऑफिसर से कहती है, मेरे पास तेओ को पकड़ने का एक तरीका है। फिर वो दोयुन के फोन से तेओ को मैसेज करती है, कहती है, तुम सही बोल रहे थे, मेरी मॉम मुझे कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगी, इसलिए तुम प्लीज मुझे आकर बचा लो। तेओ को तो पता भी नहीं था कि सेना ने उसे ही फंसा दिया है। थोड़ी ही देर में वो नोआन के घर पे पहुंच जाता है, पूछता है दोयुन कहाँ पर है। नोआन कहती है, मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानती हूँ, तुमने इतने टाइम से तेओ बनने का नाटक किया तुम तो जीवान के ट्विन ब्रदर तेवान हो ना, तुम आखिर सेना को कब से जानते हो? तेओ कहता है तुम्हें मेरी सच्चाई पता चल चुकी है, इसलिए तुमने मुझे धोखे से यहाँ पर बुलाया। नोआन कहती है उस दिन फार्म हाउस पर तुम्ही ने होंग पर अटैक किया था ना, तुम दोनों ने मिलकर योसब का मर्डर किया। तेओ पूछता है तुम्हारे पास कोई प्रूफ है क्या कि ये सब कुछ मैंने किया है? नोआन कहती है सोलह साल पहले जो कुछ भी हुआ, इसलिए तुम ये सब कुछ कर रहे हो ना, मुझे याद है वो दिन, उस दिन तुम्हारा भाई तुम्हारी मॉम के साथ मेरे क्लिनिक आया था, तुम्हारी मॉम के पूरे शरीर पर मारने पीटने के निशान थे। ये सब सुनकर तेओ को बहुत गुस्सा आ जाता है, कहता है उस दिन तुम्हें वो सब कुछ नहीं बोलना चाहिए था, सब कुछ तुम्हारे बोलने की वजह से हुआ है। इतना कहकर वो नोआन पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन तब तक जेजिन आकर उसे पकड़ लेता है। तेओ इतने गुस्से में था कि वो जेजिन को जान से ही मार देता, लेकिन तब तक पुलिस वाले वहाँ पर पहुँच जाते हैं। तेओ मौका पाकर वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन इतने में वहाँ के सारे लोग मिलकर उसे पकड़ लेते हैं। पता चलता है कि तेओ की पूरी फैमिली खत्म हो चुकी थी। नोआन कहती है इसका सिचुएशन बिल्कुल सेना की तरह है, इसीलिए मुझे इससे बात करना चाहिए। अंदर जाकर वो तेओ से कहती है तुम्हारी फैमिली के साथ जो कुछ भी हुआ, तुम्हें लगता है सब कुछ मेरी वजह से हुआ है? तेओ पूछता है तुमने ये सब क्यों किया? नोआन कहती है मुझे लगा प्रॉब्लम तुम्हारे पेरेंट्स की वजह से हो रही है, इसीलिए मैंने तुम्हारी मॉम को वही कहा जो मुझे कहना चाहिए था, ताकि तुम्हारे भाई की मदद हो सके। तेओ कहता है मैं हर रात यही सोचता रहता था कि अगर उस दिन तुमने वो सब कुछ नहीं कहा होता तो शायद आज मेरी फैमिली मेरे साथ होती। यहाँ से हमें पास का एक सीन दिखाया जाता है जहाँ पर तेओ के डैड पूरी तरीके से ड्रंक होकर घर आते हैं। इतने में उसकी मॉम बाहर आती है। वो अपने हस्बैंड से कहती है तुम्हें ये सब कुछ बंद कर देना चाहिए, नोआन ने मुझे कहा ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हो रहा है, सारी गलती तुम्हारी है। तो उसका हस्बैंड कहता है तुम वहाँ पर यही सब बकवास सुनने के लिए गई थी कि सारी गलती मेरी है, सब कुछ मेरी वजह से हो रहा है? तो तेओ की मॉम कहती है सारी गलती तुम्हारी है, तुम्हारी वजह से हमारे दोनों बच्चे हमेशा डरे हुए रहते हैं। ऐसे करते करते वो दोनों ही लड़ने लग जाते हैं। फिर रात में तेओ की मॉम अचानक से उठकर अपने हस्बैंड को मारने के लिए जाती है। उस टाइम पर तेओ जगा हुआ था, लेकिन वो डरकर अपने कमरे में छुप जाता है। फिर थोड़ी ही देर में उसके डैड चाकू लेकर ऊपर पहुंच जाते हैं। अपने डैड को देखकर वो बहुत डर गया था। वो दौड़ते हुए नीचे आता है, तभी वो देखता है उसकी मॉम मर चुकी थी, यानी कि उसके डैड ने उसकी मॉम को मार दिया था। प्रेजेंट में तेओ कहता है अगर उस दिन तुमने मेरी मॉम से वो सब नहीं कहा होता तो फिर वो उसके डैड को मारने की कोशिश नहीं करती और ये सब कुछ कभी नहीं होता, उसकी पूरी फैमिली आज जिंदा होती। नोआन कहती है तुम सही बोल रहे हो, जो तकलीफ तुमने फेस किया है शायद मैं उसे कभी नहीं समझ पाऊंगी, लेकिन तुम्हें ये लग रहा है ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है, ये तुम्हारी गलत फहमी है। मैंने तुम्हारी मॉम से कहा था कि वो तुम्हारे डैड के साथ ना रहे क्योंकि तुम्हारे डैड एक वॉयलेंट इंसान थे। अगर वो आज भी मेरे पास आती फिर भी मैं उसे सेम एडवाइस देती। वो कहता है तुम इतनी कॉन्फिडेंट कैसे हो, क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम एक सही इंसान हो? तुम्हें तो आइडिया भी नहीं है कि मैंने कितना तकलीफ झेला है, इसी वजह से हम दोनों तुम्हारी फैमिली को बर्बाद करना चाहते थे। नोआन पूछती है हमसे तुम्हारा क्या मतलब है, क्या तुम सेना की बात कर रहे हो, क्या तुम दोनों मिले हुए हो? तो तेओ सीधा मना कर देता है। नोआन कहती है तुम्हें पता है तुम इस सिचुएशन में क्यों हो और तुम अभी भी सेना को बचाने की कोशिश कर रहे हो। उसने खुद तुम्हें इस मर्डर केस में फंसाया है, उसी ने तुम्हारे घर पे सारे एविडेंस प्लांट किए, सेना ने तुम्हारा भी ब्रेन वॉश किया है। जेजी नोआन से कहता है तुम्हें उसकी बात नहीं सुननी चाहिए। नोआन कहती है उसकी पूरी फैमिली उसकी आंखों के सामने खत्म हो गई, उसका ऐसा बिहेव करना जायज है। जेजिन कहता है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, तुमने तो बस वही किया जो एक डॉक्टर करता है। आज उसकी हालत ऐसी इसीलिए है क्योंकि उसे गलत पेरेंट्स मिले। अब क्योंकि पुलिस के सामने ये बात प्रूव हो गई थी कि ये मर्डर तेओ ने ही किया है, इसीलिए होंग को जेल से रिलीज कर दिया जाता है। जेजिन उन्हें लेने के लिए आता है। वो बताता है बचपन में हम लोग एक बार हाइड एंड सीक खेल रहे थे, उसी दिन मुझे सच्चाई पता चल गई थी। यहाँ से हमें फ्लैशबैक का एक सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर होंग जेजिन के साथ हाइड एंड सीक खेल रही थी। उस टाइम पर मिस्टर चोई अचानक से उसके सामने आ जाता है, कहता है, तुम ये सब क्या कर रही हो? मैंने तुमसे कितनी बार कहा है और तुम जेजिन को बाहर जाकर खेलने क्यों नहीं देती? तो होंग कहती है, तुम्हें पता नहीं क्या बाहर कितना डस्ट होता है, जेजिन के लंग्स कितने वीक हैं, बाहर खेलने से उसकी तबीयत खराब हो सकती है। होंग के वहाँ से जाते ही मिस्टर चोई कहता है, जेजिन तुम्हारा खुद का बेटा भी नहीं है, फिर भी तुम इतना नाटक क्यों करती हो, जबकि तुम तो कभी माँ बन ही नहीं सकती। पता चलता है उस टाइम पर जेजिन सबको सुन रहा था, उसको तभी पता चल गया था कि वो होंग का बेटा नहीं है, लेकिन उसके बाद भी वो अपनी मॉम को ऐसा नहीं दिखाता है कि उसे सच्चाई पता है। उसने मन ही मन में उनको अपनी मॉम मान लिया था। प्रेजेंट में होंग पूछती है, तुमने मुझे सच्चाई पहले क्यों नहीं बताई? जेजिन कहता है, मुझे डर था कि कहीं आप मुझे छोड़ ना दो। होंग कहती है, ऐसा कभी नहीं होगा, सारी गलती तो मेरी है। जेजिन कहता है, उस दिन मैंने खुद से एक प्रॉमिस किया कि मैं जिंदगी भर आपका ही बेटा रहूंगा। घर आकर वो नोवान को भी पूरी सच्चाई बता देता है कि वो होंग का रियल बेटा नहीं है। उसे तो ये भी नहीं पता कि आखिर उसकी मॉम है कौन। नोवान कहती है, मैं तुम्हें समझ सकती हूँ। अब नोवान उनसे बात करने के लिए आती है, कहती है, जेजिन ने मुझे सब कुछ बता दिया, आपने उसके लिए जो कुछ भी किया ये सब कुछ छोटी बात नहीं है, ऐसे बहुत ही कम लोग होते हैं जो ऐसा कुछ कर पाते हैं। होंग कहती है, जब मैं पहली बार जेजिन से मिली थी ना, उस टाइम पर उसने मेरा उंगली इतनी जोर से पकड़ा कि मुझे उसे छोड़ने का मन ही नहीं किया। वो बताती है, उसने कुछ टाइम तक प्रेग्नेंट होने का नाटक किया ताकि सबको ऐसा लगे कि जेजिन उसी का बेटा है। वो मेरे लाइफ का आखिरी उम्मीद था, शायद इसी वजह से मैं उससे इतनी ऑब्सेस्ड थी। फिर अगले सीन में जेजिन जैसे ही क्लिनिक आता है तो जीवन वहाँ पर पहले से थी। जेजिन उससे कहता है, मैं इस क्लिनिक को छोड़ रहा हूँ, इसलिए आज के बाद से तुम्हें इस क्लिनिक को हैंडल करना। जीवन कहती है, मुझे क्लिनिक नहीं चाहिए, अगर तुम जा रहे हो तो फिर मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। तुम्ही ने तो मुझसे कहा था कि तुम्हें अपनी फैमिली से फ्री होना है, इसमें मैं तुम्हारी हेल्प करूंगी। जेजिन कहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि उसे अपनी फैमिली को संभालना है। ये सुनकर जीवन को बहुत गुस्सा आ जाता है। कहती है, तुम हमेशा फैमिली की बातें करते रहते हो, तुम्हें क्या लगता है मैंने तुम्हारे जगह पे सर्जरीज करना क्यों स्टार्ट किया? तुम्हारी मॉम की वजह से हम दोनों ने लाइफ में गलत रास्ते चुन लिए, अब मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, मैं दुनिया वालों के सामने सच्चाई लाकर रहूंगी। जेजिन कहता है, तुम सही बोल रही हो, ये सब कुछ बहुत गलत था, अगर तुम यही करना चाहती हो तो फिर कर सकती हो। जेजिन के वहाँ से जाते ही सेना वहाँ पर पहुंच जाती है। कहती है, मैं बस जेजिन से इसीलिए मिली थी क्योंकि मुझे नोवान से बदला लेना था, उसके अलावा मुझे और कुछ नहीं चाहिए था। मुझे पता है उस फैमिली ने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है, लेकिन तुमने भी उस फैमिली के लिए बहुत कुछ किया है, लेकिन लास्ट में उन लोगों ने तुम्हें मिसलीड ही किया, तुम्हारा नाम यूज करके अपनी फैमिली का फायदा देखा, सारा सेक्रीफाइस तुमने किया, लेकिन लास्ट में जेजिन ने नोवान से शादी कर ली। तुम्हारे पास अभी भी टाइम है, खुद को इन सब चीजों से फ्री कर लो। तुम पूरे दुनिया को बता सकती हो कि आखिर होंग ने तुम्हारे साथ क्या किया। जब वो फैमिली टूट जाएगी उस टाइम पर जेजिन को तुम्हारी जरूरत होगी। सेना की बातें सुनकर वो एक न्यूज ब्रॉडकास्टिंग स्टेशन पहुंच जाती है और वहां जाकर पूरी सच्चाई बता देती है। साथ ही में उन्हें लाइव वीडियोस भी दिखाती है जिसमें जेजिन कोई भी सर्जरीज परफॉर्म नहीं कर रहा था, बल्कि उसकी जगह पे जीवन सर्जरीज कर रही थी। वो बताती है, बचपन से उसको होंग ने मैनिपुलेट किया है, उन लोगों ने मेरी इतनी मदद की, इसीलिए मुझे ऐसा लगने लगा कि मुझे ये सब करना चाहिए। लेकिन उन लोगों ने ये सब कुछ अपने बेटे के लिए किया। मुझे एक मेडिकल स्कूल भेजा ताकि जेजिन डॉक्टर बन सके। ये न्यूज़ हर जगह ब्रॉडकास्ट हो जाता है। इस तरफ़ से नोआन का भाई भी यही न्यूज़ देख रहा था। उसका फ्रेंड कहता है, जीवन ने कहा कि उसे होंग ने मैनिपुलेट किया है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि होंग ने मेरे अंकल पाक को भी मैनिपुलेट किया हो? इतने में उसका अंकल आकर कहता है, वो ऐसी लेडी है ही नहीं जो किसी को मैनिपुलेट करे। तभी नोआन का भाई कहता है, मुझे लगता है तुम्हारे अंकल होंग से प्यार करते हैं। दूसरी तरफ़ नोआन के पास उसकी सेक्रेटरी का कॉल आता है। वो बताती है कि मीडिया हाउसेस को ये बताया गया है कि हम लोग शाम को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखने वाले हैं, जहाँ पर तुम जीवन के एक्सपोजल के बारे में बात करने वाली हो। और साथ ही में बताती है उसके पास एक और पैकेज आया हुआ है। पैकेज के अंदर एक लेटर था। लेटर में लिखा था कि मैंने जो कुछ भी यहाँ पर लिखा है, वो तुम्हें मीडिया वालों के सामने रीड करना होगा। होंग कहती है, हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस कैंसिल कर देना चाहिए। हम अपने फैमिली के बारे में सबके सामने नहीं बोल सकते हैं। नोआन कहती है, मुझे ये करना ही होगा, वरना वो दोयुन के बारे में सबको बता देगी। इतने में दोयुन बाहर आता है। कहता है, क्या वो मुझे यूज़ करके आप लोगों को धमकी दे रही है? अगर ऐसा है तो फिर मैं दुनिया वालों के सामने अपनी सच्चाई खुद ही बता देता हूँ। अगर सबको पता चल भी गया तो क्या ही हो जाएगा। नोआन कहती है, बताने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसके बाद जो होगा, लेकिन हमें उसके बाद के कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में सोचना होगा। मैं किसी भी हालत में तुम्हें परेशान नहीं कर सकती। फिर हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर जीवन भी आई हुई थी। इतने में नोआन भी वहाँ पर पहुँचती है। वो सारे मीडिया हाउसेस के सामने वही लेटर पढ़ती है, जो उसे सेना ने भेजा था। लेटर में लिखा था, मैं एक हिपोक्रेट हूँ। मैंने दूसरों की फैमिली प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश की, जबकि अंदर ही अंदर मैंने अपनी खुद की फैमिली प्रॉब्लम्स को छुपा कर रखा। जीवन ने उसकी फैमिली के बारे में जो कुछ भी बोला, वो सारी बातें सच है। उसकी फैमिली में बहुत सारे सीक्रेट्स हैं। अब वो एक एक करके सारी बातें बताती है। कहती है उसके डैड को उसके फादर इन लॉ ने एक झूठे केस में फंसाया था, जिसके बाद उसके डैड ने सुसाइड कमिट कर लिया। फिर उसकी मदर इन लॉ ने उसके और जेजिन की शादी करवाई और उसके बाद उसके हस्बैंड ने अफेयर कर लिया। उसकी फैमिली ने ऐसा प्रिटेंड किया जैसे कि वो लोग परफेक्ट फैमिली हो, लेकिन ऐसा नहीं था। लेटर पढ़ते ही वो उस लेटर को फाड़ के फेंक देती है। कहती है, मुझे किसी लड़की ने भेजा था और कहा था कि मुझे प्रेस कॉन्फ्रेंस के सामने इसे पढ़ना है। ये वही लड़की है जो काफ़ी टाइम से मेरी फैमिली को ब्लैकमेल कर रही है। वो चाहती है कि मेरी फैमिली के सारे प्रॉब्लम सबके सामने एक्सपोज हो जाएँ, लेकिन मैंने ये डिसाइड किया है, चाहे वो मुझे जो भी करने के लिए बोले, मैं उसकी बात नहीं मानने वाली, क्योंकि मैंने एक बहुत ही ज़रूरी बात सीखी है कि फैमिली से इम्पोर्टेंट कुछ भी नहीं होता, चाहे दुनिया वाले उसे एक्सेप्ट करे या ना करे। साथ ही में वो अपने सारे पेशेंट से माफ़ी मांगती है, जिन्हें उसके सेशन के थ्रू बुरा लगा हो। फिर वो सबके सामने सेना का नाम रिवील कर देती है, कहती है ये वही लड़की है जो उसे इतने टाइम से ब्लैकमेल कर रही है। फार्म हाउस पर मर्डर भी इसी ने किया था ताकि वो मुझे फंसा सके। ये एक बहुत बड़ी क्रिमिनल है, इसने अपनी पूरी फैमिली को जलाकर मार दिया। बाद में इसने कई सारे इंश्योरेंस फ्रॉड भी किए। साथ ही में उसके तीनों हस्बैंड्स भी मर चुके हैं। इसीलिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग मेरी इस क्रिमिनल को पकड़ने में मदद कीजिए। दूसरी तरफ़ से सेना भी ये सब कुछ देख रही थी। फिर नोआन जैसे ही घर आती है तो उसे सोई का कॉल आता है। वो बताती है कि दोयुन कहीं नहीं मिल रहा है। अब नोआन जैसे दोयुन को कॉल करती है तो उसका फ़ोन सेना उठाती है। कहती है, तुम्हें अपने बेटे को प्रोटेक्ट करना चाहिए था। पता चलता है कि सेना ने उसे किडनैप कर लिया था। नोआन उससे कहती है, अगर तुमने दोयुन को हाथ भी लगाया तो इस बार तुम्हें आइडिया भी नहीं है कि तुम्हारे साथ होगा क्या। और इसी सीन के साथ एपिसोड इलेवन यहीं पर खत्म होता है। अगर आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो आप लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching.